कुछ लोग किसी मनपसंद चीज़ को पाते हुए भी उसे खो देते हैं, क्योंकि उसे पाने की कोशिश में धीरज नहीं रख पाते। ये कहानी कुछ ऐसी ही है। दस साल की नटखट और उतावली कृष्णा और उसके मनपसंद चॉकलेट केक की।
क्या आपको ये केक चाहिए? मैं आपसे ही बात कर रहा हूँ।
हाँ?
जी हाँ, आप। तो ले लीजिए।
हम्म।
माँ, मुझे केक मिलने ही वाला था। मुझे चॉकलेट केक चाहिए।
<laughs> अच्छा ठीक है। कल जब तुम स्कूल से आओगी ना तो मैं तुम्हें चॉकलेट केक बनाना सिखा दूँगी। लेकिन पहले अपना होमवर्क करो।
कृष्णा उठो।
कहाँ गया मेरा केक? कहाँ गया मेरा इकलौता चॉकलेट केक?
सपने देखना बंद करो। उठो। स्कूल जाना है तुम्हें।
आज मैं स्कूल नहीं जाऊँगी। चलो ना केक बनाते हैं।
हाँ केक बनाने की पहली शर्त, स्कूल जाना पड़ेगा।
तो ठीक है, पहले स्कूल की शर्त पूरी की जाएगी।
स्कूल में जाने के बाद भी कृष्णा चॉकलेट केक के ख्यालों में ही डूबी थी, इतनी कि उसे हर जगह बस चॉकलेट केक ही दिखाई दे रहा था।
तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे खरगोश और कछुए की कहानी। इस तरह कछुए ने खरगोश को बड़े ही धीरज के साथ हराया। सब अपना होमवर्क सबमिट कर दो। और जिन्होंने नहीं किया है, वो यहीं रुककर अपना होमवर्क पूरा करें। कृष्णा, रुको। ये क्या मज़ाक है?
क्या हुआ मैम?
सवाल है टू प्लस टू। तुमने जवाब लिखा है चॉकलेट केक। पंद्रह अगस्त 1947 को भारत ने चॉकलेट केक का झंडा फहराया था। आह, चेरापूंजी में सबसे ज़्यादा चॉकलेट केक की बरसात होती है। ये सब क्या है कृष्णा? तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। चलो क्लास में बैठकर अपना होमवर्क पूरा करो।
कृष्णा ने आखिरकार अपना होमवर्क पूरा कर ही लिया और घर की ओर दौड़ पड़ी।
माँ, चलिए केक बनाते हैं।
<laughs> पहले जाकर अपना स्कूल ड्रेस तो बदलो।
नहीं, पहले केक बनाते हैं।
केक बनाने की दूसरी शर्त है स्वच्छता। चलो, जाओ।
देखो माँ, मैंने कपड़े बदल लिए। चलो केक बनाते हैं।
केक बनाने की तीसरी शर्त है केक के लिए ज़रूरत की चीज़ों को लाना। चलो जाओ, सामान लेकर आओ।
कृष्णा अपनी मम्मी से केक बनाना सीख रही थी और वो जल्दी जल्दी हर एक चीज़ बोल में डालती जा रही थी। उसने केक को पूरा बना ही लिया।
अवन के डायल को पॉइंट वन पर करके छोड़ दो और तीस मिनट में केक बनकर तैयार हो जाएगा।
अगर मैं अवन का तापमान बढ़ा दूँ तो केक सिर्फ़ तीस सेकंड में तैयार हो जाएगा।
हम्म।
मेरा चॉकलेट केक!
अरे, ये तुमने क्या कर दिया?
मैंने जल्दबाजी में अवन का तापमान बढ़ा दिया और केक का ये हाल हो गया।
<laughs> ऐसा करने से पहले मुझसे एक बार पूछ तो लिया होता।
Chocolate cake!
मुझे पता था कि ऐसा ही होगा, इसीलिए आज सुबह ही मैंने ये केक बनाकर रख दिया था। लेकिन अगर तुम्हें ये केक खाना है तो एक और शर्त है, किचन तुम्हें ही साफ़ करना होगा।
हाँ हाँ क्यों नहीं? इस केक के लिए तो मैं कोई भी शर्त पूरी कर सकती हूँ।
तो इस तरह चॉकलेट केक के ज़रिए कृष्णा ने धैर्य रखना सीख ही लिया।